हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Prakash Kumar Tiwari and I welcome you all to this English vocabulary series. ये इस सीरीज़ का बारहवां वीडियो है, तो आपने पुराने वीडियोस नहीं देखे तो चैनल पे अपलोडेड है, प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, आप जाकर उसे देख सकते हैं। ठीक है, वीडियो शुरू करूं उसके पहले फिर से एक बार रिवीजन की महत्ता को बता दूं। तो आ, ये चीज़ आपको तभी फायदा करेगा जब आप इसको बार बार रिवाइज करें। मैं बार बार बोल चुका हूँ, तो I hope you all are revising it and taking advantage from all this videos. तो चलिए बिना किसी तरीके वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है ग्रेटिफाई। ग्रेटिफाई मतलब गिव समवन प्लेजर और सेटिस्फैक्शन, मतलब किसी को सेटिस्फैक्शन देना, उसको खुशी देना। तो इसका ग्रेटिफाई को कैसे रिलेट करें इसके मतलब से, तो देखिए ग्रेटिफाई को आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं, आप ग्रेटिफाई को तोड़ दीजिए, ग्रेट, ग्रेट मतलब बड़ा, और सेटिस्फाई, सेटिस्फाई, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, सेटिस्फाई सेटिस्फैक्शन। तो ग्रेट, तो ग्रेट का यहाँ पे ले लीजिए और सेटिस्फाई का ये ले लीजिए, तो ग्रेटिफाई, ग्रेट सेटिस्फाई। तो अगर किसी को आप ज़्यादा सेटिस्फाई कर रहे हैं, आप यानी उसको क्या दे रहे हैं, प्लेजर दे रहे हैं, उसको सेटिस्फैक्शन दे रहे हैं। ठीक है, तो ग्रेटिफाई आप ऐसे इसको रिलेट कर सकते हैं। I hope आप समझ में आ रहा होगा आपको, और आप बार बार रिवाइज करेंगे तो आपको अच्छे से दिमाग में बैठ जाएगा। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने अगले वर्ड की तरफ जो कि है फ्लिपेंसी। फ्लिपेंसी मतलब कि लैक ऑफ रिस्पेक्ट और सीरियसनेस, मतलब एक ऐसा इंसान जो सीरियस नहीं है, ठीक है, जिसको, जिसमें रिस्पेक्ट नहीं है और सीरियसनेस भी नहीं है, उस, उसके लिए हम लोग एक दूसरा वर्ड भी इस्तेमाल करते हैं जो कि है फ्रीवलेसनेस। ठीक है, फ्रीवलेसनेस, तो ये दोनों सिनोनिम है। तो फ्लिपेंसी को कैसे रिलेट करें, तो फ्लिपेंसी में आप देख रहे हैं बहुत ही एक वर्ड छिपा हुआ है जो कि है फ्लिप। फ्लिप काफ़ी आसान है, फ्लिप करना मतलब पलट जाना। तो एक ऐसा इंसान जो पलट जा रहा है उसमें ऑब्वियसली क्या है, सीरियसनेस नहीं है, लैक ऑफ सीरियसनेस, बार बार पलट जा रहा है, पलटू राम। तो फ्लिपेंसी मतलब एक ऐसा इंसान जो पलटे, तो लैक ऑफ रिस्पेक्ट और सीरियसनेस। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, काफ़ी ईजी है। अब हम लोग चलते हैं अपने अगले वर्ड की तरफ जो कि है कोनीवेंस। कोनीवेंस मतलब होता है मिली भगत, मिली भगत, या फिर एक ऐसा इंसान का विलिंगनेस जो इमोरल और इलीगल एक्ट में अगर आपको भाग लेना है, उसका अगर विलिंगनेस है तो उसको भी कहेंगे कोनीवेंस, या फिर हिंदी में इसको एक वर्ड में बोल सके तो मिली भगत, किसी भी गलत काम में आपका अगर सम्मिलित होना उसको कहेंगे कोनीवेंस। तो इसको कैसे रिलेट करें, तो देखिए यहाँ पे कोनीवेंस में आप अगर देखेंगे तो हिंदी में एक वर्ड आएगा कोना, कोना, ठीक है, कोना, और यहाँ पे देख रहे हैं एक वर्ड है वैन, वैन। तो वैन आपको पता है, वैन आप देखेंगे पहले मूवी में जो किडनैपिंग होता था वो जनरली एक वैन में होता था। तो अगर कोना में कोई वैन खड़ा है, कोनी वैंस मतलब कोना में वैन खड़ा है, अब वैन से आप रिलेट करिए, वैन है मतलब कुछ गलत काम ही हो रहा होगा। ठीक है, आप ऐसे रिलेट करिए कि अगर वैन है तो कुछ गलत काम ही हो रहा होगा, वैन अगर वहाँ पे लिखा हुआ है तो। तो कोना में वैन, तो कोना में वैन से आप याद रखिएगा कोनी वैन। तो कोना में वैन होगा तो ऑब्वियसली क्या होगा, वहाँ पे कुछ इलीगल या फिर इमोरल एक्ट में कुछ मिली भगत होगा। ठीक है, आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, आप बार बार रिवाइज करेंगे तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं अपने अगले वर्ड की तरफ जो कि है डेवियस। डेवियस, अब डेवियस मतलब दो मतलब होता है डेवियस का। पहला कि आप कोई स्किलफुल यूज़ करके कुछ उटपटांग तरीके से एक, एक ऐसा टैक्टिस अपनाएं स्किलफुल तरीके, ताकि आप अपना गोल अचीव कर सकें, ठीक है। जैसे आपको कोई काम निकलवाना है लेकिन आप स्किलफुल तरीके से कुछ करें, ठीक है, ताकि आप अपना फ़ायदा निकाल पाएँ। दूसरा, दूसरा अगर आप किसी रूट या फिर जर्नी के लिए कहेंगे तो डेवियस मतलब होता है कि आप शॉर्टर ना ले। जैसे फॉर एग्जांपल आपको इस पॉइंट से इस पॉइंट पे जाना है लेकिन आपको शॉर्टर रूट है, लेकिन आप अगर गोल घूम के जाएं तो इसको कहेंगे डेवियस रूट। डेवियस रूट मतलब आप स्ट्रेट नहीं जा रहे हैं, आप गोल घूम के जा रहे हैं। तो इसका दो तरीके, दो मतलब है, इसको कैसे रिलेट करेंगे तो देखिए यहाँ पे डेवियस में आप देख रहे होंगे, डेवियस में एक वर्ड आप यहाँ पे देख पाएंगे, एक होता है डेविल। डेविल, डेविल आपको मालूम है, डेविल मतलब कि जो गलत इंसान है, डेविल इंसान। तो गलत इंसान क्या करेगा, अपने गोल को अचीव करने के लिए कुछ टैक्टिस, स्किलफुल टैक्टिस अपनाएगा, ठीक है, ताकि अपने गोल तक पहुंच सके, ठीक है, वो मोरल तरीके से नहीं करेगा, तो उसको कहेंगे डेवियस। तो डेविल से आप याद कर सकते हैं डेवियस। दूसरा तरीका, जो दूसरा मतलब है कि स्ट्रेट ना जाके आप गोल गोल घूम के जाएं, जो रूट के लिए लेना है, तो उसके लिए आप याद रखेंगे डेवियस को हिंदी में आप बोलते हैं देवी। देवी यानी महिला के लिए जनरली इस्तेमाल करते हैं देवी। तो जो महिलाएं होती है वो जनरली स्ट्रेट बात नहीं करेंगी, गोल गोल घुमा के आपसे बात करेंगी, मतलब इधर से उधर जाके। तो जो स्ट्रेट ना होगा वो क्या होगा, डेवियस, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। आप इसको बार बार रिवाइज करेंगे तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने अगले वर्ड की तरफ जो कि है प्रूडेंट। तो प्रूडेंट मतलब विवेकी इंसान, एक ऐसा इंसान जो कि केयर और थॉट रखता है फ्यूचर के लिए, ठीक है। तो विवेकी इंसान जो अपने विवेक से इस्तेमाल करे। तो प्रूडेंट मतलब विवेकी, इसको कैसे रिलेट करें, तो देखिए प्रूडेंट में आपका आ रहा होगा स्टूडेंट, स्टूडेंट, ठीक है। और ये कैसा स्टूडेंट है, ये प्रो स्टूडेंट है। प्रो, प्रो मतलब बहुत ही अच्छा स्टूडेंट है, प्रो स्टूडेंट यानी प्रो स्टूडेंट से बना प्रूडेंट। तो प्रूडेंट मतलब एक ऐसा स्टूडेंट जो आगे का देख के चलता है, उसको मालूम है कि आगे एग्जाम होगा तो हमको क्या करना है, तो वो एक ऐसा, एक ऐसा स्टूडेंट होगा जो विवेकी होगा, ठीक है। I hope आप समझ रहे होंगे। अब एक बार जल्दी से पांचों वर्ड को रिवाइज कर लेते हैं ताकि हमारे दिमाग में अच्छे से बैठ जाए। तो हमने देखा पहला वर्ड ग्रेटिफाई, तो ग्रेटिफाई मतलब ग्रेट सेटिस्फाई, तो ग्रेट सेटिस्फाई मतलब किसी को प्लेजर देना, सेटिस्फैक्शन देना, ठीक है। फिर देखा फ्लिपेंसी, फ्लिपेंसी तो काफ़ी आसान था, फ्लिप मतलब एक ऐसा इंसान जो पलट जाए तो इंसान में क्या होगा, लैक ऑफ सीरियसनेस। फिर हमने देखा आप अगला वर्ड जो कि है कोनीवेंस, तो हमने देखा कोने में वैन, वैन, तो वैन से हमको समझ जाना है कुछ गलत काम होगा, ठीक है। वैन वो जो किडनैपिंग के लिए इस्तेमाल होता है, तो कोनीवेंस मतलब कोने में आप अगर वैन है तो वहाँ पर क्या हो रहा होगा, वैसे मिली भगत हो रहा होगा, कुछ इलीगल एक्ट में सीक्रेटली इन्वॉल्व होने का कुछ प्लानिंग चल रहा होगा, ठीक है। फिर हमने देखा अगला वर्ड जो कि है डेवियस। डेवियस में हमने देखा कि वर्ड छुपा हुआ है डेविल या और देवी, तो कोई डेविल इंसान है तो डेविल इंसान क्या करेगा, अपना अचीव, अपना गोल अचीव करने के लिए कुछ स्किलफुल टैक्टिक्स का इस्तेमाल करेगा। फिर देवी, देवी हम देखा औरतों के लिए इस्तेमाल होता है, तो वो सीधा ना जाके स्ट्रेट फॉरवर्ड जाके एक लंबा रूट जर्नी जो ले उसको कहेंगे डेवियस, ठीक है, longer and less direct route, ठीक है। फिर हम देखा अगला वर्ड जो कि है प्रूडेंट, तो प्रूडेंट एक ऐसा स्टूडेंट जो कैसा स्टूडेंट है, प्रो स्टूडेंट है, प्रो स्टूडेंट, तो प्रो स्टूडेंट क्या होगा, विवेकी होगा, आगे का फ्यूचर का देख के काम करेगा, ठीक है, प्रूडेंट। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग चलते हैं अपने अगले वर्ड्स की तरफ। हमारा जो अगला वर्ड है वो है एंडेवर। एंडेवर मतलब ट्राई हार्ड टू do और अचीव समथिंग, मतलब कि हार्ड वर्क, एंडेवर। तो एंडेवर को कैसे रिलेट करें, तो देखिए एंडेवर को आप ऐसे याद कीजिएगा एंड और ओवर, मतलब कि एंड में, एंड मतलब अंत में आप सब चीज़ ओवर कर दें, ओवर कर दें मतलब खत्म कर दें। महेंद्र सिंह धोनी यहाँ पे याद आना चाहिए कि अंत में जाए और मैच खत्म कर दे, एंड ओवर। तो उसके लिए क्या करना होगा, हार्ड वर्क करना होगा, क्योंकि अगर आपको अंत में खत्म करना है तो आपको हार्ड वर्क करना होगा, ठीक है। ऐसा ना हो कि जब रिजल्ट आए तो आपको खत्म ही ना हो। जैसे आप फॉर एग्जांपल ऐसे भी रिलेट कर सकते हैं कि आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और अंत में आप फेल हो जाएं, तो उसके लिए आप ऑब्वियसली हार्ड वर्क नहीं किए होंगे। तो आप अगर चाहते हैं कि एंड में सारा प्रिपरेशन खत्म हो जाए तो आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, एंड ओवर मतलब हार्ड वर्क, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं अपने अगले वर्ड की तरफ, जो कि है प्रैग्मेटिक, ठीक है। प्रैग्मेटिक मतलब dealing with things sensibly and realistically, practical, जिसको कहेंगे प्रैक्टिकल इंसान, मतलब एक ऐसा इंसान जो कोई सिचुएशन में सेंसिबल फैसला ले, रियलिस्टिक फैसला ले, प्रैक्टिकल इंसान, तो उसको कहेंगे प्रैग्मेटिक। अब प्रैग्मेटिक को कैसे रिलेट करें, तो आई होप आपको समझ आ रहा होगा। एक वर्ड है हिंदी में प्रज्ञा, प्रज्ञा आपको आई होप कि आपको इसका मतलब पता होगा, प्रज्ञा मतलब क्या होता है। तो प्रज्ञा मतलब बुद्धि या फिर विवेक का इस्तेमाल करना, बुद्धि का इस्तेमाल करना। तो प्रैग्मेटिक एक ऐसा इंसान जो प्रज्ञा का इस्तेमाल करे, मतलब बुद्धि का इस्तेमाल करे, तो इसलिए क्या होगा, वो रियलिस्टिकली फैसला लेगा, सेंसिबल फैसला लेगा, प्रैक्टिकल फैसला लेगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में होगा। आप प्रज्ञा वर्ड इसको रिलेट कर सकते हैं। आप प्रज्ञा मतलब किसी को नहीं पता तो वो देख ले कि प्रज्ञा मतलब क्या होता है, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने अगले वर्ड की तरफ, जो कि है मोरोज। मोरोज मतलब उदास, इसको हिंदी में इंग्लिश में कहेंगे सलन एंड इल टेम्पर्ड, ठीक है, उदासी। तो मोरोज को कैसे रिलेट करें, तो देखिए मोरोज में आप ऐसे भी इसको रिलेट कर सकते हैं कि यहाँ पे जो आ रहा है मोर, इसको आप मर जैसा रिलेट कीजिए, मरना यानी डेथ, तो डेथ में ऑब्वियसली एक नेगेटिविटी आता है। प्लस ये जो रोज है इसको रोज मत पढ़िए, आप इसको रूस पढ़िए। हिंदी में कहते हैं हम लोग रूसना, रूस गए, रूस गए मतलब बाबू रूस गए, यानी वो उदास हो गए। तो कोई कोई मरना या फिर रूसना ये नेगेटिव टर्म दिखाता है कि ये उदासी को ही दिखाता है, उदासी को, ठीक है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, या तो मर लिखिए या तो रूस याद कीजिए। तो रूस गया तो ये हो गया उदासी को रिलेट करेगा। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग चलते हैं अपने अगले वर्ड की तरफ, जो कि है पेनिटेंस। अब पेनिटेंस मतलब होता है रिपेंटेंस। रिपेंटेंस मतलब कि आपने कुछ गलत काम किया और उस गलत काम के बाद आपको ऐसा फील हो रहा है कि आपने गलत किया और उसके लिए आप रिग्रेट फील कर रहे हैं, तो उसको कहेंगे पेनिटेंस। मतलब आप रिग्रेट फील कर रहे हैं, मतलब आपको पेन लग रहा है अंदर से, दर्द हो रहा है कि आपने ये गलत काम क्यों किया, तो इसको कहेंगे पेनिटेंस। अब इसको कैसे रिलेट करें, तो पेनिटेंस में आप यहाँ पे वर्ड ऐसे जोड़ लीजिए पेन, पेन मतलब दर्द, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल आप अगर मान लीजिए इंसिस्ट कर रहे हैं तो उसको उसको कैसे लिखते हैं हम लोग, इंसिस्टेंस, या फिर आप परसिस्ट कर रहे हैं तो परसिस्टेंस, एग्जिस्ट कर रहे हैं तो एग्जिस्टेंस। तो वैसे ही अगर आप पेन फील कर रहे हैं तो उसको कहेंगे पेनिटेंस, ठीक है। ऐसे आप रिलेट कीजिए, पेन फील कर रहे हैं तो उसको कहेंगे पेनिटेंस। और पेन फील क्यों कर रहे हैं आप, दर्द क्यों फील कर रहे हैं, क्योंकि आपने कुछ गलत काम किया और आप उसको लग रहा है कि आपने क्यों गलत काम किया। जैसे आपने किसी को मार दिया तो आपको लग रहा है अंदर से रिग्रेट फील हो रहा है कि और नहीं मारना चाहिए था, नहीं डांटना चाहिए था, तो उसको कहेंगे पेनिटेंस, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग जल्दी से एक बार रिवाइज कर लेते हैं जो भी अभी नए वर्ड्स हमने देखा। तो हमने देखा एंड ओवर, तो एंड ओवर यानी एंड में ओवर। तो अगर अंत में आपको ओवर करना है सब चीज़ तो उसके लिए क्या करना होगा, हार्ड वर्क करना होगा, नहीं तो आप फिर से एक बार रिवाइज कीजिएगा, सब फिर से एग्जाम दीजिएगा, ठीक है। फिर हम देखा प्रैग्मेटिक मतलब एक प्रज्ञा, प्रज्ञा से रिलेट करना, प्रज्ञा यानी बुद्धि। कोई ऐसा, ऐसा इंसान जो बुद्धि का इस्तेमाल ले तो ऑब्वियसली वो क्या करेगा, सेंसिबल होगा, रियलिस्टिकली होगा, प्रैक्टिकल होगा, ठीक है। फिर हमने देखा मोरोज, तो यहाँ पे देखिए एक मर वर्ड भी आ सकता है या फिर रूस वर्ड भी आ सकता है, रूसना। तो मरना रूसना दोनों नेगेटिविटी दिखाता है यानी उदासी, ठीक है। फिर हम देखा पेनिटेंस, पेनिटेंस। तो हमने देखा कि अगर आपको पेन का फील आ रहा है, भाव आ रहा है, तो आप उसको कहेंगे पेनिटेंस, ठीक है। जैसे कि परसिस्टेंस, एग्जिस्टेंस आप मैंने बता दिया था। तो पेन का फील आ रहा है तो पेनिटेंस। तो पेन क्यों आ रहा है, जैसे आपने कुछ गलत काम किया, आपको लग रहा हो अंदर से इरिटेट फील हो रहा है कि मैंने कुछ गलत कर दिया, तो उसको कहेंगे पेनिटेंस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आप बार बार रिवाइज कीजिएगा तो आपको दिमाग में अच्छे से बढ़ जाएगा। अब हम लोग चलते हैं अपने अगले वर्ड्स की तरफ। हमारा अगला वर्ड है क्विसेंट। क्विसेंट मतलब इन स्टेट और पीरियड ऑफ इनएक्टिविटी और डॉर्मेंसी, मतलब शांत बैठना, ठीक है, उसको कहेंगे क्विसेंट। तो इसको याद करना तो काफ़ी आसान है, आप रिलेट कर पाएंगे। यहाँ पे एक वर्ड है क्वाइट, आप जानते हैं कीप क्वाइट, क्वाइट बैठना मतलब शांत बैठना, तो क्विसेंट, तो बस इसी से ये वर्ड बना है, ठीक है। आपको ये वर्ड देखिए घबराना नहीं है, ये क्वाइट से ही बना है। क्वाइट मतलब शांत बैठना, कीप क्वाइट। तो क्विसेंट मतलब कि शांत बैठना या फिर इनएक्टिविटी होना, ठीक है, पीरियड ऑफ इनएक्टिविटी और डॉर्मेंसी। हम लोग देखते हैं डॉर्मेंट वोल्केनोस, मतलब ऐसा वोल्केनो जो अभी शांत है, तो उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी ईजी था, आप रिलेट करना, आप इसको रिलेट कर सकते हैं, बार बार रिवाइज करेंगे तो, ठीक है। अब हम देखते हैं अपना अगला वर्ड जो कि है अडैज। अडैज मतलब होता है कहावत या फिर सेइंग, जो लोग कहते हैं। तो इसको कैसे रिलेट करें, अडैज मतलब कहावत होता है। तो इसको याद करने का तरीका ऐसा है कि यहाँ पे देखिए एक वर्ड है ऐड, आपने देखा होगा टीवी में आता है, यूट्यूब पे आता है एड्स, एड्स मतलब प्रचार, तो इसको याद कीजिए ऐड। और यहाँ पे देखिए ये वर्ड है एज, एज मतलब जो बूढ़े हो चुके हैं। तो जो बूढ़े इंसान होते हैं, जनरली आप अपने दादा नानी के पास जाइए तो जो उनका क्या ऐड होता है, मतलब वो अपने क्या प्रचार दिखाते हैं, हमेशा कुछ ना कुछ कहावत कहते रहते हैं कि जो सो सोता है सो खोता है, ऐसा बहुत सारा कहावत कहते हैं। आप जाइए दादा नानी के सामने बैठे तो कुछ ना कुछ कहावत कहते हैं। तो जनरली जो एज है यानी एजेड लोग, उनका ऐड, उनके सामने ऐड यही चलता है, मतलब कहावत का ही ऐड चलता है। उनसे आप बात कीजिएगा तो बीच बीच में ये कहावत आएगा ऐड की तरह, ठीक है। आपको ऐसे याद रखना है कि जो अगर हम एजेड लोगों के सामने बैठेंगे तो उनसे बात करेंगे तो बीच बीच में ऐड क्या आएगा, कहावत, ठीक है। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि अफोरिज्म ए फोर, उसमें उसका मतलब क्या होता है, कहावत, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे Day 12 खत्म हो गया। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा और लगा कि ये वीडियो अच्छा है तो इस वीडियो को लाइक करें, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you for watching.